राश्पति से मिले कॉंगर्श नेता राहूल गांधी बोले विरोधियों को आतंकवाधी कहती है मोधी सरकार किसी दिन मुहन भागवत ने क्या विरोध तो बीजेपी उन्हें भी कह देगी आतंक की पीजेपी नरेंद्र मोधी जी का एक ही लक्ष है और वो किसान समझ गया है मजदूर समझ गया है लक्ष है कि उनके आसपास जो दो तीन चार बड़े क्रोनी कैपिटलिस हैं उनके लिए पैसे बनाने का काम नरेंद्र मोधी जी करते हैं जो भी नरेंद्र मोधी जी के खिलाख खड़े होते हैं वो उनके बारे में कुछ ना कुछ गलत बोलते रहते हैं किसान खड़े हो जाएंगे तो किसान को आतंगवादी बोलेंगे मजदूर खड़े हो जाएंगे तो मजदूर को आतंगवादी बोलेंगे एक दिन अधर मौन भगवत ख़़े हो गए तो कहेंगे यह भी यातक वाली लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले